बच्चों, आज हम मरुस्थल प्रदेश में पाए जाने वाले वनस्पति और प्राणी जीवित रहने के लिए क्या करते हैं ये देखेंगे। इससे पहले हम मरुस्थल की जलवायु किस प्रकार होती है ये समझ लेते हैं। क्या आप मेरी मदद करेंगे? सामान्यतः रेगिस्तान अर्थात मरुस्थल की जलवायु उष्ण होती है। दिन के समय वहाँ बहुत अधिक तापमान होता है और रातें अक्सर ठंडी होती हैं। हमें मरुस्थल में चारों ओर रेत दिखाई देती है। यहाँ बारिश बहुत कम होती है। इसी कारण मरुस्थल में पानी की हमेशा कमी रहती है। चलिए अब हम देखते हैं कि यहाँ रहने वाले प्राणी इस प्रकार की जलवायु में अपने आप को किस प्रकार से ढालते हैं। दूसरे शब्दों में वे जलवायु के अनुकूल किस प्रकार बनते हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि मरुस्थल में किस प्रकार के पौधे और प्राणी पाए जाते हैं। वहाँ पर कैक्टस जैसे पौधे, एलोवेरा अर्थात जिसे ध्रुत कुमारी भी कहा जाता है उसके पौधे, अकेशिया अर्थात बबूल और प्राणियों में ऊंट, सांप, छिपकली, चूहा, कांगारू आदि यहाँ पाए जाते हैं। अब हम इन प्राणियों का परिस्थिति के साथ किस प्रकार अनुकूलन होता है ये देखते हैं। कैक्टस नामक वनस्पति में अन्य वनस्पतियों की तरह पत्ते नहीं होते हैं। इस चित्र में क्या आप ये कांटे देख रहे हैं? ये इस वनस्पति के पत्ते हैं जो कांटों में परिवर्तित हो गए हैं। एकेशिया में भी इस प्रकार के कांटे दिखाई देते हैं। कांटों के रूप में पत्तों की इस रचना के कारण पत्ते कम पानी उत्सर्जित करते हैं और चारागाह पशुओं से भी सुरक्षित रहते हैं। इस कारण मरुस्थल के अत्यंत कम पानी वाले जलवायु में भी ये वनस्पतियां जीवित रह सकती हैं। इस प्रकार पत्ते खाने वाले प्राणियों से भी इन वनस्पतियों का संरक्षण हो जाता है। पर यहाँ कांटे वाले तथा शंकु वाले आकार के पत्ते चरने वाले प्राणी नहीं खाते हैं। एलोवेरा अर्थात ध्रुतकुमारी जैसे पौधे अपने पत्तों में पानी जमा करके रखते हैं। इस कारण ये पत्ते मोटे और मांसल होते हैं। अधिकतर मरुस्थलीय प्रदेशों में वनस्पतियों की जड़ें पानी की खोज में बहुत गहराई तक जाती हैं। मरुस्थल में रहने वाले प्राणी मुख्यतः दिन में अपने बिलों में रहते हैं और रात के समय सक्रिय रहते हैं, अर्थात वे अपना अन्न रात में खोजते हैं। इस कारण इन प्राणियों को निशाचर कहा जाता है। क्या आप जानते हैं कि ऊंट को मरुस्थल का जहाज कहते हैं? इसका कारण है इस प्राणी के शरीर की खास रचना। चलिए अब हम ऊंट के इस चित्र को ध्यान से देखते हैं और पूछे गए इन प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश करते हैं।
ऊंट की चमड़ी कैसी है? ऊंट के पैरों की लंबाई के बारे में आप क्या कह सकते हैं? इस चित्र में ऊंट का कुबड़ कहाँ है? चलिए इन प्रश्नों के उत्तर खोजते हैं। ऊंट की चमड़ी मोटी होती है, लंबे पैर और उसके नथुने मुड़े होते हैं। उसकी पलकें लंबी और मोटी होती हैं और उसे एक कुबड़ होता है। ये विशेषताएं ऊंट को मरुभूमि में रहने के लिए सहायक होती हैं। चलिए देखते हैं कैसे। मोटी चमड़ी पानी की हानि रोकने के लिए होती है। लंबे पैर अत्यंत तप्त बालू से शरीर के महत्वपूर्ण अवयवों के रक्षण के लिए होते हैं। नथुने चमड़ी की तह से ढके होते हैं। इस कारण बालू अर्थात रेत नाक में प्रवेश नहीं कर सकती। लंबी और मोटी पलकें मरुस्थल की रेत से आंखों के बचाव के लिए होती हैं और कुबड़ अन्न जमा करने के लिए होता है। इसके अलावा ऊंट अपने शरीर में विपुलता से पानी जमा करके रख सकता है। इसी कारण ऊंट अनेक दिनों तक पानी के बिना मरुस्थल में रह सकता है। बच्चों, हमने मरुस्थल के प्राणी, मरुस्थल की जलवायु जीने के लिए किस प्रकार से अनुकूलन कर लेते हैं, इसे जाना। अब हम बर्फीले प्रदेश में रहने वाले प्राणियों के अनुकूलन के बारे में जानेंगे। क्या आप बता सकते हैं कि बर्फीले प्रदेश की जलवायु कैसी होती है? बर्फीले प्रदेश में अत्यंत ठंड जलवायु, बर्फवृष्टि और कभी-कभार जोरों से बहने वाली हवा इस प्रकार की जलवायु होती है। ये चित्र बर्फीले प्रदेश में उगने वाले वृक्ष का है। इसका नाम देवदार का वृक्ष है। इस पेड़ के आकार और इसके पत्तियों के आकार का निरीक्षण करें। क्या देखा आपने? इसका आकार शंक्वाकार या चोटीदार है। यहाँ पर उगने वाले पेड़ों को शंकुधर वृक्ष कहते हैं। इनकी टहनियाँ और पत्ते चिकने होते हैं, जिस कारण इन पत्तों पर बर्फ नहीं जमती। अब तक हम बर्फीले प्रदेश के वनस्पतियों के बारे में बात कर रहे थे। क्या आप बर्फीले प्रदेश में पाए जाने वाले प्राणियों के नाम बता सकते हैं? जैसे ध्रुवीय भालू, याक, चीता, सिल्वर फॉक्स, इस प्रकार के प्राणी बर्फीले प्रदेशों में पाए जाते हैं। पर सोचिए वे वहाँ किस प्रकार रहते होंगे। बच्चों, अगर आप ध्यान से देखें तो पाएंगे कि इनके शरीर पर मोटी खाल होती है। मोटी खाल अर्थात उन पर घने बाल या हम कह सकते हैं घने रोएं होते हैं, जो शरीर की उष्णता को बचाए रखते हैं। इन प्राणियों के खाल के नीचे चर्बी की एक मोटी परत होती है। चर्बी की ये परत उनके शरीर की गर्मी तथा उष्णता को बनाए रखती है।
इसके अलावा ये चर्बी प्राणियों को ऊर्जा भी प्रदान करती है। विद्यार्थी मित्रों, आज हमने दो चरम जलवायु अर्थात मरुस्थल और बर्फीली जलवायु में रहने वाले प्राणियों के बारे में अध्ययन किया। बच्चों, ये प्राणी जिस प्रकार का अन्न खाते हैं उसके अनुसार भी उनका अनुकूलन होता है। चलिए हम कुछ उदाहरणों के माध्यम से इस बात को समझते हैं। अमरबेल ये एक पर्णहीन वनस्पति है, अर्थात इसमें पत्ते नहीं होते। इसी कारण ये वनस्पति अन्न तैयार नहीं कर पाती। अतः ये वनस्पति अन्य वनस्पतियों से अन्न रस चूसती है। विनस फ्लाई ट्रैप यानी कीटभक्षी वनस्पति। सैंड्यू अथवा ड्रोसेरा ये वनस्पति कीटक खाती हैं और अपनी नाइट्रोजन की ज़रूरत को पूरा करती है। यदि हम देखें तो जो प्राणी मांस खाकर जीते हैं वे अपना भक्ष्य पकड़ने के लिए जल्द गति से दौड़ते हैं। जैसे आपने देखा होगा, बाघ, शेर इन प्राणियों के तीक्ष्ण दांत होते हैं जिनकी मदद से वे कच्चा मांस फाड़ कर खा सकते हैं। आकाश में उड़ने वाले पंछियों को देखा है, वे कैसे उड़ते हैं, लेकिन दूसरे प्राणी उड़ नहीं सकते, ऐसा क्यों? क्या आप जवाब सोच सकते हैं? चलिए अब हम पक्षियों के उन विशेषताओं के बारे में जानते हैं जो उन्हें सहजता से उड़ने के लिए मदद करती हैं। पक्षियों के शरीर की रचना का निरीक्षण करें। इनका शरीर दोनों छोरों पर लंबा और पतला होता है और बीच में फूला हुआ दिखता है। ये शुंडाकार ही पक्षियों को सहजता से उड़ने के लिए उपयुक्त होता है। उड़ने के लिए पक्षियों के पास पंख होते हैं। उनके पंख और कुछ नहीं, दो पैरों का सुधारित रूप हैं। पक्षियों की हड्डियां खोखली होती हैं। इसी कारण से पक्षियों का वजन अत्यंत कम होता है और वे हल्के होते हैं। पक्षियों के पर भी होते हैं। बच्चों, क्या आपको एक अचरज की बात मालूम है? हवाई जहाज का आकार पक्षियों के शरीर की रचना के आधार पर बनाया गया है। आपके लिए एक चुनौती है। चूहा, कांगारू, पाइन वृक्ष, चीता, तोता इत्यादि प्राणियों के चित्र जमा करें, उनके अधिवास के बारे में लिखें और उनके किसी एक अनुकूलन के बारे में लिखें जो उन्हें उनके परिवेश में जीवित रहने के लिए मदद करता है। सारांश। इस वीडियो में हमने देखा कि प्रतिकूल जलवायु के कारण सजीव अपनी ज़रूरतें पूरा करने के लिए विविध प्रकार के संघर्ष करते हैं। इसी कारण हमें सजीवों में विपुलता से जैविक विविधता दिखाई देती है।